आस्तीन का डिज़ाइन बनाने के लिए हमने आस्तीन की लंबाई 12 इंच ली है। अब हमें आस्तीन में नीचे के साइड से दो इंच की लंबाई नापनी है और टिक लगा देनी है। अब हम ऊपर के साइड से दो इंच की लंबाई पे टिक लगाएँगे। अब जो हमारा बीच में लंबाई है ऐसे नापना है तो आठ इंच की लंबाई है तो आठ इंच के बीच में हम चार इंच पे टिक लगाकर फिर यहाँ से तीन इंच की चौड़ाई पे टिक लगाएँगे। अब हमें ऐसे तिरछी में लाइन अप कर लेना है। जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में हमें इसकी cutting कर लेनी है। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन ज़रूर सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। अब हमें आस्तीन के कपड़े को बीच में से ऐसे कट कर देना है, ऊपर की साइड से भी। अब हमें यहाँ पे बीच में छोटा सा कट कर लेना है ऐसे। अब हम आस्तीन के कपड़े को ओपन कर लेंगे। और फ्रेंड, हमें यहाँ से कपड़े को ऐसे फोल्ड करके इस्त्री करना है। यहाँ पे हम ऐसे इसे फोल्ड करेंगे, ये देखिए ऐसे। इसी तरीके से फोल्ड करते हुए दोनों साइड से हम इसे इस्त्री कर लेंगे, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। अब हमें चकोर शेप में छोटे साइज में ढेर सारे कपड़े की cutting कर लेनी है। कपड़े की लंबाई और चौड़ाई दोनों डेढ़ इंच है। कपड़े को ऐसे फोल्ड करते हुए इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेंगे और एक के नीचे एक कपड़े को फोल्ड करते हुए हमें ऐसे इसे ज्वाइंट करके इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेनी है। ऐसी आपको एक लंबी सी डिज़ाइन तैयार कर लेनी है। तो ये देखिए हमने एक लंबी सी डिज़ाइन तैयार कर ली है। अब हमें इस डिज़ाइन को आस्तीन के कपड़े में लगाना है। आस्तीन के कपड़े को हमें डिज़ाइन के ऊपर हमें ऐसे लगाना है और जिस शेप में हमारे आस्तीन का cutting हुआ है बिल्कुल उसी शेप में डिज़ाइन को लगाते हुए हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। अब हमें नीचे के साइड से डिज़ाइन की cutting कर लेनी है, ऐसे यहाँ से कट कर लेंगे। अब हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। अब हमें डिज़ाइन के दूसरे साइड में सिलाई चलानी है, तो यहाँ से अब हम डिज़ाइन को लगा लेते हैं आस्तीन के नीचे। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को बहुत ही इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। अब हमें यहाँ से धागे को कट कर लेना है और एक्स्ट्रा डिज़ाइन के कपड़े को भी। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब इस डिज़ाइन को तैयार करने के लिए हम एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। ये रहा हमारा कपड़ा। आस्तीन के कपड़े को हम ऐसे इसके ऊपर लगाएंगे और जिस शेप में हमारे डिज़ाइन का cutting हुआ था बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे।
अब हमें यहाँ से धागे को कट कर लेना है और आस्तीन के कपड़े को उल्टा करते हुए पीछे के साइड से एक्स्ट्रा कपड़े की cutting कर लेना है। तो यहाँ से हम ऐसे एक्स्ट्रा कपड़े की cutting कर लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद सेम स्टेप को फॉलो करते हुए जो हमारा दूसरे साइड का आस्तीन का कपड़ा है उसमें भी हम ऐसी डिज़ाइन बना लेंगे। तो हमारी दोनों साइड की लाइन कंप्लीट हो चली है। अब ढाई इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेंगे, इसे ऐसे फोल्ड करके आस्तीन के कपड़े के ऊपर हम ऐसे लगाएंगे और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब हमें यहाँ से धागे को कट कर लेना है और एक्स्ट्रा कपड़े को भी। अब हम कपड़े को यहाँ से ऐसे फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। तो इस तरीके से फ्रेंड हम मार्केट जैसा रेडीमेड पाइपिंग अपने आस्तीन के डिज़ाइन में इजीली तैयार कर सकते हैं। डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चलाते समय इसे टाइटली खींचना है, जिससे हमारा डिज़ाइन परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद जो हमारा दूसरे साइड का आस्तीन का कपड़ा है उसमें भी हम ऐसी डिज़ाइन बना लेंगे। तो हमने दोनों साइड में ऐसी डिज़ाइन बना ली है। अब डेढ़ इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेंगे, उसके ऊपर हमें आस्तीन के कपड़े को ऐसे लगाना है और एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। अब हमें आस्तीन के कपड़े को यहाँ से ऐसे घुमाना है और हमें दूसरे साइड में आस्तीन के कपड़े को ज्वाइंट कर लेना है। तो यहाँ पे हम ऐसे आस्तीन के कपड़े को लगाएंगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। अब हमें यहाँ से धागे को कट करना है और एक्स्ट्रा कपड़े को भी। तो यहाँ से हम एक्स्ट्रा कपड़े की cutting कर लेंगे। एक्स्ट्रा कपड़े की cutting करने के बाद फ्रेंड इसमें हमें बटम लगा देना है। तो ऐसे हमने इसके ऊपर बटम लगा दी है। अब आस्तीन के कपड़े को उल्टा करते हुए डेढ़ इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा हम यहाँ पे ऐसे लगाएंगे और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अगर आपको बटन बनाने नहीं आती है तो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी गई है। अब हमें यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। आस्तीन के कपड़े को सीधा करते हुए कपड़े को हमें यहाँ पे ऐसे इस तरीके से फोल्ड करना है। अब हम इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। कपड़े को फोल्ड करते हुए इस बात का ध्यान रखें कि फोल्ड किया हुआ कपड़ा आपका एक साइज में होना चाहिए, कहीं ज़्यादा चौड़ा और कहीं ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए, बिल्कुल एक बराबर में होना चाहिए, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं।
अब हमें यहाँ से धागे को कट कर देना है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब इसके नीचे के साइड का डिज़ाइन तैयार करने के लिए हमने चौकोर शेप में दो कलर का कपड़ा लिया है। कपड़े को हमें ऐसे फोल्ड करना है और इसे हमें दोनों कपड़े को ऐसे ज्वाइंट करते हुए इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। तो ऐसी आपको ढेर सारी डिज़ाइन बना लेनी है और इसके किनारे की साइड में हमें ऐसे सिलाई चला लेनी है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और किनारे की साइड से एक्स्ट्रा कपड़े को भी हमने ऐसी ढेर सारी डिज़ाइन तैयार कर ली है। अब सारे डिज़ाइन को हमें एक दूसरे में ज्वाइंट करना है तो हम सारे डिज़ाइन को ऐसे एक दूसरे में ज्वाइंट करेंगे। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर ऑल का ऑप्शन ज़रूर सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें इस डिज़ाइन को और आस्तीन के कपड़े को एक दूसरे में ऐसे ज्वाइंट करना है। अब हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो इस तरीके से फ्रेंड आप इस डिज़ाइन को बहुत ही इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। अब हमें यहाँ से धागे को कट कर लेना है और किनारे की साइड से एक्स्ट्रा कपड़े को भी। तो फ्रेंड हमारी डिज़ाइन आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए डिज़ाइन के साथ। Thanks for watching my video.